हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल pupil teacher में। तो चलिए आज एक इंपॉर्टेंट क्लास को हम यहाँ पे वाइंड अप करते हैं जो कि English Pedagogy की होने वाली है। तो देखिए, अगर आप लोगों को English Pedagogy का सिलेबस तो यहाँ पे क्लियर है, पर कहीं ना कहीं जब आप English Pedagogy के जब क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो आप लोगों को डिफिकल्टी फेस करने को मिलती है। तो ये सिंगल वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है। तो देखिए, कल की वीडियो आप लोगों को पसंद आने के बाद कहीं ना कहीं मेरे माइंड में ये था कि English Pedagogy की वीडियो तो आनी चाहिए, बट जब मैंने English Pedagogy के सिलेबस को देखा और पिछले सालों के जब पेपर देखे तब मैंने कुछ कॉमन पैटर्न यहाँ पे देखा कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपकी Pedagogy में फिक्स पूछी जाती है। तो देखिए, मैं इतना आपको अश्योर करती हूँ कि आज की वीडियो देखने के बाद, जैसे कि हम सभी को पता है कि English Pedagogy आपकी यहाँ पे 15 नंबर की पूछी जाती है, 15 में से कम बोलने पे आपके 8 से 10 नंबर की तैयारी इस वीडियो से मैं आप लोगों की करवा दूंगी। तो देखिए, इस वीडियो की इंपॉर्टेंस अगर आप अभी 5 मिनट इस वीडियो को देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि इस वीडियो में आप लोग क्या-क्या चीज़ें सीखने वाले हो। और कहीं ना कहीं मैं ये उम्मीद करूंगी कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि टॉपिक और कंटेंट और साथ ही साथ जो आपके सीबीटी लेवल के क्वेश्चन इन टॉपिक से पूछे गए वे मैं सभी कवर करूंगी। तो देखिए, यहाँ पर जो आज की वीडियो होने वाली है उसमें मैं आप लोगों की डायरेक्ट English Pedagogy का डिटेल सिलेबस चैप्टर वाइज यहाँ पे नहीं करवा रही हूँ, बट वो चीज़ें आप लोगों को कराऊंगी जो ओवरऑल सिलेबस को यहाँ पे वाइंड अप करती है और साथ ही साथ जिससे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि लास्ट मिनट में आप लोगों को वही चीज़ें चाहिए होती है। साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जो क्लासेस आप लोगों की यहाँ पे हो रही हैं और साथ ही साथ जो मैराथन क्लासेस मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप ये वीडियोस देख सकते हैं और जिससे आप लोगों की लास्ट मिनट में अच्छी खासी तैयारी हो सकती है। तो चलिए, ये जो इंपॉर्टेंट क्लास है English Pedagogy की, इसको हम शुरू करते हैं। और जो चीज़ें मैंने अभी आप लोगों के साथ बोली है वो आप लोगों को मैं प्रॉमिस करती हूँ कि इस वीडियो के एंड तक आप लोगों को ये चीज़ें समझ में भी आएंगी और कहीं ना कहीं इसको देखने में आपको मज़ा भी आएगा। तो चलिए आज की इंपॉर्टेंट क्लास हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ वो टॉपिक शुरू करना चाहती हूँ जिससे हमारे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आप लोगों ने English Pedagogy का जो प्रीवियस ईयर पेपर देखे होंगे तो ये टर्म जो मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए बोर्ड में लिखे हैं, जैसे कि intensive reading, extensive reading, scanning, skimming, ये टर्म आप लोगों ने आमतौर से अपने पेपर के सेट में देखा होगा। हर सेट में आपका 1 से 2 क्वेश्चन, चाहे आपका लैंग्वेज 1 है चाहे आपका लैंग्वेज 2 है, इसका आपका यहाँ पे English Pedagogy में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो देखिए, एंड मोमेंट में, लास्ट मोमेंट में आप लोग वो चीज़ें कीजिए जो आपके पेपर में यहाँ पे पूछी जाएंगी। और देखिए, यहाँ पे इस वीडियो के अंत तक सारा सिलेबस तो कवर हो ही जाएगा। तो देखिए, यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए लिखा है कि जब हम रीडिंग करते हैं, जब हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे हम लोगों की चार अलग-अलग एक्टिविटी बता रखी है। अब देखिए, जो आपकी रीडिंग है, वैसे तो सबसे पहले तो एक आपकी ओरल रीडिंग होती है, जो आप मुंह से आवाज़ निकाल के जब आप किसी चीज़ को रीड करते हो।
एक आपकी होती है साइलेंट रीडिंग, यानी कि जब हम किसी चीज़ को मन में पढ़ते हैं। तो देखिए ये दोनों के भी अपने अपने एडवांटेज है। ये जो ओरल रीडिंग है इससे हमारी प्रोनाउंसिएशन ठीक हो जाती है, और साथ ही साथ अगर मैं साइलेंट रीडिंग की बात करूँ तो साइलेंट रीडिंग में क्या होता है, हमारी स्पीड बढ़ती है। तो दोनों के अपने अपने एडवांटेज है, पर इनको भी छोड़कर इनको छोड़कर आपके पेपर में यहाँ पे क्या पूछा जाता है, यहाँ पे पूछा जाता है इंटेंसिव रीडिंग क्या है, एक्सटेंसिव रीडिंग क्या है। तो पहले इन दोनों में ही अंतर और इन दोनों के मेन पॉइंट जरा देख लेते हैं। तो देखिए इंटेंसिव रीडिंग क्या होता है। इंटेंसिव में एक शब्द आपका छुड़ा छुपा हुआ है इंटेंस, यानी कि जब आप किसी चीज के अंदर तक गहराई तक जाते हैं तब हम इंटेंस शब्द का प्रयोग करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पर हम जो आपका कोई भी टेक्स्ट जो पढ़ रहे हैं, जो भी कंटेंट हम पढ़ रहे हैं, उसको हम डिटेल स्टडी करेंगे, यानी कि बिल्कुल गहराई में जाके उसकी स्टडी करेंगे। इसके बाद यहाँ पे बोल रखा है कि जब आप गहराई में जाते हो तो तब आप एक एक लाइन को अच्छी तरीके से पढ़ते हो। तो यहाँ पर हम यूज करते हैं रीड बिटवीन द लाइंस, और आपके जो क्वेश्चन के ऑप्शन होते हैं ना वो इन्हीं टर्म में से आपके छुपे होते हैं। अगर आपको ये टर्म क्लियर है तो आप इजीली उन क्वेश्चंस के आंसर दे पाएंगे। साथ ही साथ अगला है केयरफुली डिटेल्ड रीडिंग। अब देखिए डिटेल्ड यानी कि गहराई से पढ़ना, इंटेंस होके पढ़ना, ये तो आपकी इंटेंसिव रीडिंग का मेन एम माना जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे क्या है, अगर आप बहुत डिटेल में चीजों को अंदर जाके गहराई से पढ़ रहे हैं तब आपका होगा क्या, तब आपकी जो वोकैबुलरी होती है, जो आपके शब्दकोश होंगे वो भी आपके यहाँ पे डेवलप होंगे, बिल्ड होंगे। कैसे, अगर मैं किसी चीज को डिटेल में पढ़ूं तो मुझे कुछ ऐसे शब्द मिलेंगे जो कि आपके न्यू होंगे। तो यहाँ पे क्या है कि एक्टिव वोकैबुलरी आपकी डेवलप होती है इस मेथड से। तो ये होता है आपका इंटेंसिव रीडिंग। इसके अलावा अगला है आपका एक्सटेंसिव रीडिंग। एक्सटेंसिव रीडिंग इसका जस्ट अपोजिट होता है। इसमें हम फोकस किस पे करते हैं, बस आप मेन पॉइंट्स पे फोकस करते हो। जैसे कि आप जब शॉर्ट नोट्स वगैरह बनाते हो तब आप क्या करते हो, उसमें सब कुछ नहीं लिखते, उसमें क्या करते हो, उसमें आप मेन पॉइंट्स लिखते हो। साथ ही साथ इसमें क्या है कि यहाँ पे एक स्पेसिफिक ओवरव्यू मिल जाता है आपका उस पर्टिकुलर टॉपिक का। जैसे कि अगर हमें कोई पैसेज के क्वेश्चन करने होते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि पैसेज को हम वर्ड टू वर्ड नहीं रीड करते, हम क्या करते हैं कि ऊपर ऊपर से एक बार रीड कर लेते हैं ताकि हमें पैसेज का एक ओवरव्यू मिल जाए और जब हम क्वेश्चन को करें हम लोगों को वो चीज़ ईजी हो। तो यहाँ पे क्या है कि इस यहाँ पे हम स्पेसिफिक ओवरव्यू लेते हैं और इस मेथड में यानी कि जो एक्सटेंसिव आपकी रीडिंग होती है ये हम कई बार प्लेजर के लिए भी करते हैं, जो हम नोबल वगैरह हैं वो भी हम इसी तरीके से आपका रीड करते हैं, या फिर आप कह लीजिए कि इससे आपका रीडर्स का कॉन्फिडेंस भी आपका बूस्टअप होता है, क्योंकि हम लोगों को जब हम पढ़ते हैं तो हमें एक जनरल आइडिया ओवरव्यू जो उस थीम के अंदर बोला गया है वो हमें मिल जाता है। आई होप दोनों में आपका मेजर जो डिफरेंस है वो क्लियर हुआ होगा। इसके अलावा अगला है आपका स्कैनिंग।
अब देखिए स्कैनिंग में एक शब्द छुपा हुआ है आपका स्कैन। स्कैन करने का मतलब क्या होता है, जब हम फिर से डिटेल में जा रहे हैं तो स्कैनिंग भी एक तरीके से आपका इंटेंसिव रीडिंग का ही एक पार्ट माना जाता है। स्कैनिंग क्या है, एक हाई स्पीड रीडिंग होती है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम किसी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन को ढूंढ रहे होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि मैंने एक पैसेज देखा और उस पैसेज के मेरे सामने यहाँ पे चार क्वेश्चन है। अब देखिए अगर मान लो मेरे पास एग्जाम में टाइम नहीं है तो मैं क्या करूंगी, उस क्वेश्चन को पढ़ूंगी और उसके बाद उस क्वेश्चन का आंसर मैं क्या करूंगी, पैसेज में ढूंढने जाऊंगी। जब मैं पैसेज में ढूंढने जाऊंगी तो मुझे क्या चाहिए कि मुझे एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन चाहिए कि फर्स्ट क्वेश्चन का क्या आंसर है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा फास्ट रीड करते हैं और वही चीज़ें रीड करते हैं जो कि हम लोगों को चाहिए होती है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम सारी चीज़ें रीड नहीं कर रहे, हम सिर्फ उसी पैसेज को हम डिटेल में जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मुझे एक शब्द मिल गया जो कि उस क्वेश्चन का था, तो मैं क्या करूंगी, वो शब्द आपका जिस पैसेज में है उसी पैसेज को मैं डिटेल में रीड करूंगी, मैं बाकी पैसेज को स्किप कर दूंगी। तो हम सारी चीज़ों को नहीं पढ़ते, हमें जो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन चाहिए होती है हम उसी चीज़ को रीड करते हैं। और ये किसमें होता है, ये आपका स्कैनिंग में होता है और स्कैनिंग भी कहीं ना कहीं आपका इंटेंसिव रीडिंग का ही पार्ट है। इसके अलावा अगला है आपका स्कीमिंग। स्कीमिंग में क्या किया जाता है, वही पैसेज का जनरल आइडिया लिया जाता है जो कि आपका कहाँ किया जाता था, जो कि आपका एक्सटेंसिव रीडिंग में किया जाता है। और इसमें एक तरीके से कुछ कुछ टर्म आपके पेपर में पूछ लेते हैं कि जो स्कैनिंग है वो क्या है, तो एक तरीके से जनरल आइडिया लेना या फिर गिस्ट लेना यानी कि ओवरव्यू लेना या फिर एक आइडिया निकालना, या फिर एक ऐसा क्वेश्चन आता है आपके पैसेज में कि ये जो पैसेज है इसका टाइटल क्या है, तो टाइटल निकालने वाले क्वेश्चन भी आपके वहाँ पे हम क्या कर रहे होते हैं, वहाँ पे हम स्कीमिंग कर रहे होते हैं। अब देखिए वीडियो के एंड में ये जो टॉपिक मैं आपके साथ ये डिस्कस करते जा रही हूँ, आप चाहें तो इसे नोट करते जाइए और इस टॉपिक के एंड में यानी कि ये सारे टॉपिक एक बार कंप्लीट होने के बाद इनके मैं कंबाइंड मिक्स क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी, ताकि आप लोगों को जो कंफ्यूजन होता है Englishpedagogy के क्वेश्चन सॉल्व करने में वो नहीं होगा। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक को कवर करते हैं। अब देखिए, अब ये जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, इस बोर्ड में मैं आपके साथ तीन अलग-अलग चीज़ें डिस्कस करूंगी जो कि आपका एक ही सेट में आपके तीन क्वेश्चन भी बन सकते हैं। एक आप यहाँ पे देख सकते हैं लैंग्वेज स्किल से संबंधित, एक आपका इंग्लिश को यहाँ पे इंडिया में किस तरीके से ट्रीट किया जाता है और साथ ही साथ जो हमारे लैंग्वेज लर्निंग एक्विजिशन यानी कि ये टर्म क्या है, इनमें क्या डिफरेंस है, साथ ही साथ नॉम चॉम्स्की ने हमारी लैंग्वेज एक्विजिशन के लिए क्या बोला, वे सभी चीज़ें यहाँ पे कवर होने वाली है। तो देखिए अभी आप इस वीडियो में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये सारी चीज़ें आपके पेपर के लिए कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं लैंग्वेज स्किल की बात करूँ तो हमारे अगर किसी भी लैंग्वेज को हमें सीखना है, किसी भी लैंग्वेज को अगर हमें मास्टरी करना है तो हमें जो चार स्किल है इनको यहाँ पे फॉलो करना होता है, एल एस आर डब्ल्यू। और एज अ टीचर हम लोगों को ये सारे के सारे चारों स्किल जो है वो इंटीग्रेटेड तरीके से, यानी कि अगर हम कोई भी कंटेंट पढ़ा रहे हैं तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि चारों स्किल बच्चा साथ में सीखे। ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है और साथ ही साथ ये भी पूछा जाता है कि इसका ऑर्डर क्या है। अगर आप अपने क्लासरूम में किसी बच्चे को कोई चीज़ सिखा रहे हो तो हमें क्या करना है, ये ऑर्डर फॉलो करना है, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, उसके बाद राइटिंग। और इन चारों स्किल को हमें कोशिश कैसे करनी है, इन चारों स्किल की हमें कोशिश ये करनी है कि हम साथ में इन्हें सिखाएं। ये दोनों चीज़ें आपके अलग-अलग हैं, इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होइएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये जो हमारी चारों स्किल होती हैं इनको हम ब्रॉडली दो अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक है आपका यहाँ पे रिसेप्टिव और एक है आपका प्रोडक्टिव। अब देखिए रिसेप्टिव में यहाँ पे एक शब्द छुपा हुआ है, रिसीव करना, यानी कि ऐसी चीज़ें जिसमें आप सिर्फ चीज़ें ग्रहण कर रहे हो, और प्रोडक्टिव में यहाँ पे प्रोड्यूस यानी कि उत्पाद करना, कोई नई चीज़ प्रोड्यूस करना, ये शब्द छुपा हुआ है। तो यहाँ पे ये आपका रिसेप्टिव स्किल कैसे कहलाती है, ये आपकी पैसिव कहलाती है। क्यों? क्योंकि इसमें जो स्टूडेंट होते हैं वो यहाँ पे सिर्फ चीज़ें ग्रहण कर रहे हैं। और प्रोडक्टिव स्किल कैसे होती है, ये आपकी एक्टिव कहलाती है। क्यों? क्योंकि इसमें बच्चा कोई नई चीज़ सीख रहा है, कोई नई चीज़ प्रोड्यूस कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे जो रिसेप्टिव स्किल है आपके पेपर में कई बारी अलग-अलग सेट में पूछा जाता है कि रिसेप्टिव स्किल इनमें से कौन सी है। तो देखिए ये जो आपकी लिसनिंग है, जब आप किसी की बात को सुन रहे होंगे तो आप दूसरों की बात को ग्रहण करेंगे, तो लिसनिंग जो हो गया आपका रिसेप्टिव स्किल माना जाता है। इसके अलावा जो रीडिंग हो गया, जब आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हो तो क्या कर रहे हैं हम, जो हमारे सामने रखा हुआ है उस चीज़ को बस रीड कर रहे हैं, तो इसलिए ये दोनों स्किल आपके क्या कहलाती है, ये आपकी रिसेप्टिव स्किल कहलाती है। इसके अलावा अगला आपका देख सकते हैं, अगला है आपका प्रोडक्टिव स्किल। प्रोडक्टिव स्किल जिसमें कोई नई चीज़ प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि अगर मैं आपके सामने यहाँ पे आके बोल रही हूँ तो मेरे मन में, मेरे दिमाग में जो चीज़ चल रहा है मैं आपके सामने ये चीज़ प्रोड्यूस कर सकती हूँ, तो जो स्पीकिंग है वो प्रोडक्टिव है। और साथ ही साथ राइटिंग, जब आप ऐसे राइटिंग करते हैं तो अपने मन की सारी बातें उसमें लिख देते हैं। तो देखिए इसके अलावा यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं जो सीखने की है। जो लिसनिंग स्किल होता है इसको हम सिमेंटिक एस्पेक्ट भी बोलते हैं। कई बारी आपके पेपर में पूछा गया है, ये आपको पता होना चाहिए कि सिमेंटिक एस्पेक्ट किसके लिए यूज़ किया जाता है, लिसनिंग के लिए। स्पीकिंग के लिए क्या यूज़ किया जाता है, स्पीकिंग जब हम बोलते हैं तो साउंड प्रोड्यूस होती है तो इसे फिनोटिक एस्पेक्ट बोलते हैं। और जब आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं तो आपके सामने चीज़ें भी हैं और आप देख भी रहे हैं, तो देखिए साउंड भी प्रोड्यूस हो रही है और चीज़ें लिखी हुई है, तो इसे हम फिनोटिक कम ग्राफिक एस्पेक्ट बोलते हैं।
और जो राइटिंग होता है ये क्या है, ये आपका ग्राफिक एस्पेक्ट है। तो देखिए ये आपको चीज़ें अगर अपने माइंड में क्रिस्टल क्लियर है आपका यहाँ पे लैंग्वेज स्किल को लेके, तो आप इस तरीके के क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे जो कि अभी मैं डिस्कस करूंगी। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं इंग्लिश की बात करूँ तो इंग्लिश को हमारे इंडिया में क्या किया जाता है, as a second language treat किया जाता है। और इसको लेके हमें यहाँ पे एनसीएफ के अंदर भी बताया गया और हमें जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन होता है इसके अंदर भी बताया गया है। तो देखिए इंग्लिश जो है वो हमारा एनसीएफ 2005 क्या बोलता है कि इंग्लिश को हम एक ग्लोबल लैंग्वेज की तरह ट्रीट करें। कई बार अलग-अलग साइट पे पूछा जाता है कि according to NCF 2005 English is a, English क्या है, एक ग्लोबल लैंग्वेज है, ये आपको याद करना है। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि हमारा जो संविधान है वो क्या बोलता है, वो ये बोलता है कि इंग्लिश आपका एक एसोसिएटिव ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे माना जाना चाहिए। अब देखिए अभी मैंने आपके साथ यहाँ पे लैंग्वेज स्किल और जो हमारी इंग्लिश है इससे रिलेटेड चीज़ें डिस्कस की। इसके अलावा अगर आप Englishpedagogy के सिलेबस को आप देखते हो तो आपको दो टर्म मिलेंगे, एक तो आपका है एक्विजिशन और दूसरा आपको टर्म मिल जाएगा लर्निंग। ये दोनों टर्म में आपको कहीं ना कहीं डिफरेंस पता होना चाहिए। एक्विजिशन मतलब एक्वायर करना यानी कि ग्रहण करना, तो ये आपका नेचुरल प्रोसेस है, प्राकृतिक तरीके से जो बच्चा अपनी जो फर्स्ट लैंग्वेज को सीखता है अपने घर में बिना किसी फॉर्मल प्रैक्टिस के, बिना किसी किताब के, बिना किसी रूल के, बिना किसी एक प्रॉपर सिस्टम के, उसको हम क्या कहते हैं, एक्विजिशन बोलते हैं, जिसको हम भाषा अर्जन के नाम से भी जानते हैं हिंदी में। इसके अलावा यहाँ पे जो आपका लर्निंग होता है, लर्निंग को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, अधिगम बोलते हैं। तो देखिए जो अधिगम है वो क्या है, ये आपका एक जागरूक प्रयास है, यानी कि इसमें आपको सिस्टमैटिक प्रैक्टिस की जरूरत होती है, साथ ही साथ एक फॉर्मल क्लास होती है, ग्रामर की आपकी एक बुक होती है जिसको आपको फॉलो करना होता है। तो इस तरीके से आपका एक डेफिनेशन देके आपका दोनों में डिफरेंस पूछ लेते हैं। साथ ही साथ अगर आपको यहाँ पर अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखेंगे तो आपको एक जनरल क्वेश्चन मिल जाएगा नॉम चॉम्स्की से संबंधित। नॉम चॉम्स्की ने हमारी लैंग्वेज को सीखने को लेकर क्या बोला, इन्होंने बोला कि हर बच्चे में एक जन्मजात यानी कि इनबॉर्न एबिलिटी होती है। क्या होती है? इनबॉर्न एबिलिटी होती है कि हम किसी भी भाषा को सीख सकते हैं अगर हमें शुरुआती समय में सिखाया जाए, जिसको इन्होंने क्या बोला, LAD, यानी कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस बच्चे के पास होता है, जिससे बच्चा एक एबिलिटी, एक क्षमता के साथ पैदा होता है कि वो किसी भी भाषा को सीख सकता है। तो देखिए ये जितनी भी चीज़ें मैंने लिखी हैं, अगर आपने previous year paper English pedagogy के सॉल्व किए होंगे तो आपको इनके टॉपिक जरूर देखने को मिले होंगे। अब चलिए कुछ और टॉपिक हैं जो कि Englishpedagogy में बार बार पूछे गए, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे पाँच से छः सेट अलग अलग देखे, तब मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि इन चीज़ों पर तो वीडियो आनी ही चाहिए। अब चलिए जो बचे हुए टॉपिक हैं उनको भी जरा कवर करें, उसके बाद मैं आपके साथ क्वेश्चंस डिस्कस करूंगी।
अब चलिए मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे कुछ ऐसे टर्म डिस्कस करने वाली हूँ जिसके क्वेश्चन आपने बार-बार यहाँ पे देखे होंगे और एक ही सेट में इनके कई सारे आपको टाइप देखने को मिलते हैं। तो देखिए ये सारे टर्म मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। सबसे पहला टर्म मैंने यहाँ पे लिया है लेक्सिकल वर्ड, जिसे हम कंटेंट वर्ड के नाम से भी जानते हैं। आपको पेपर में कैसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इन चारों में से कौन से आपके लेक्सिकल वर्ड है या फिर इन चारों में से कौन सा आपके कंटेंट वर्ड है, आपको ये पहचानना होता है। तो देखिए सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि लेक्सिकल वर्ड होते क्या हैं या फिर कंटेंट वर्ड क्या होते हैं। तो देखिए ऐसे कुछ शब्द जिसके एक प्रॉपर मीनिंग हो, जिसका एक प्रॉपर इंडिपेंडेंट मीनिंग हो, जिसका कोई मीनिंगफुल एस्पेक्ट देखने को मिले। ये देखिए सिमेंटिक एस्पेक्ट क्या होता है, जिसका आपका कोई अर्थ निकले। तो देखिए ऐसे आपके वर्ड, ऐसे आपके क्या, ऐसे आपके शब्द जिनका एक इंडिपेंडेंट मीनिंग हो, जिनका एक खुद का अपना अर्थ हो, उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं आपका लेक्सिकल वर्ड। अब आप कहेंगे कि कैसे क्वेश्चन आ जाएगा, जैसे कि ऑफ, विद, द और फादर। अब एक बार पेपर में ये चार ऑप्शन आ गए थे, ये पूछा था कि इनमें से कौन सा आपका लेक्सिकल वर्ड है। तो देखिए इन चारों में से फादर का अपना एक अर्थ निकलता है, तो फादर क्या हो जाएगा यहाँ पे, लेक्सिकल वर्ड हो जाएगा। इसके अलावा अगला जो टर्म आपसे बार बार पूछा जाता है वो है रिटोरिकल क्वेश्चन। रिटोरिकल क्वेश्चन क्या होते हैं, ऐसे कुछ क्वेश्चन जिनके आंसर रिक्वायर्ड नहीं होते। अब आप कहेंगे ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जिनके आंसर नहीं चाहिए। तो देखिए कई बारी टीचर ये अगर आपके क्लासरूम में गुस्से में आए और कोई ऐसा पर्टिकुलर सेंटेंस दे दे कि कौन, मतलब तुम लोग क्या चाहते हो कि मैं पढ़ाऊं या नहीं, अगर टीचर ये सवाल पूछे तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम सीधा बोल दें नहीं। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन कहीं ना कहीं मन में तो चल रहा होता है कि नहीं हमें गेम खेलना है, बट हम यहाँ पे नहीं नहीं बोल सकते। तो देखिए ऐसे आपके कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चन जिनके आंसर रिक्वायर्ड नहीं होते, टीचर बस यहाँ पे आपको गुस्से में पूछ रही है कि तुम क्या चाहते हो, कितना शोर मचा रहे हो, मैं नहीं पढ़ाऊं। तो देखिए टीचर को पता है कि वो पढ़ाएंगी और आपके मन में है कि हमें यहाँ पे एक तरीके से आज एक गेम्स का पीरियड चाहिए, बट कहीं ना कहीं आप इसका आंसर नहीं दे पाओगे। ऐसे क्वेश्चन जिनके कोई आंसर नहीं होते वो आपके क्या कहलाते हैं, वो आपके रिटोरिकल क्वेश्चन कहलाते हैं। अगला यहाँ पे आपका टर्म है सिमेंटिक्स, सिंटेक्स, फोनीम और मॉर्फीम। इनके तो कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो देखिए आपका ये जो आपका सिमेंटिक्स होता है, सिमेंटिक्स शब्द क्या होता है, ये एक तरीके की स्टडी होती है किसी भी लैंग्वेज में किसी भी शब्द के मीनिंग की स्टडी। अगर आप मीनिंग के अर्थ की अगर आप स्टडी करते हो तो वो क्या कहलाता है, वो आपका सिमेंटिक्स कहलाता है। सिंटेक्स क्या होता है, सिंटेक्स आपका किसके लिए प्रयोग किया जाता है, सिंटेक्स आपका स्ट्रक्चर के लिए। अगर आप स्ट्रक्चर को समझते हो किसी भी वाक्य के, जैसे कि सबसे बेसिक स्ट्रक्चर है आपका सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो देखिए जब हम स्ट्रक्चर को समझे तो स्ट्रक्चर से याद रखिए, स्ट्रक्चर जो है वो आपका सिंटेक्स के लिए है, मीनिंग जो है आपका सिमेंटिक्स के लिए है, और फोनीम्स क्या है, फोनीम्स आपके सबसे छोटे यूनिट कहलाते हैं किसी भी साउंड के।
इसके अलावा मॉर्फीम क्या है? मॉर्फीम आपके वो सबसे छोटा सा छोटा शब्द है जिसका एक अर्थ बनता है, जैसे कि सी ए टी। सी ए टी क्या है आपका? कैट है, बट अगर मैं इसे और भाग में तोड़ दूं तो इनका मीनिंग जो है वो आपका ऑल्टर हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो यानी कि ऐसे छोटे से छोटे शब्द जिसका आपका मीनिंग निकलता है, अर्थ निकलता है, वो आपके होते हैं मॉर्फीम। फोनीम्स क्या होते हैं? जो आपके छोटे से छोटे शब्द होते हैं, जैसे कि आप अगर लेटर्स देखिए ए बी सी डी, ये आपके सबसे छोटी यूनिट मानी जाती है यहाँ पे इंग्लिश के लिए। इंग्लिश के लिए आपके क्या है, सबसे छोटी यूनिट है। तो देखिए ये सारे टर्म आपके पेपर में पूछे जाते हैं जो कि मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया। अब चलिए कुछ और टर्म्स रह गए हैं जिनको हमें डिस्कस करना है और डिकोड करना है, उसके बाद हम क्वेश्चंस करेंगे। अब देखिए मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे बोर्ड में बहुत सारे यहाँ पे टॉपिक एक साथ लिख दिए हैं और यकीन मानिएगा आपकी इन टॉपिक में से एक एक क्वेश्चन आपके सेट में आसानी से देखने को मिलेगा। तो देखिए ये सारे टर्म मैं आपके साथ यहाँ पे बहुत इजी तरीके से डिस्कस करती हूँ ताकि जब आप क्वेश्चन करेंगे तो आपके क्वेश्चंस गलत होने के चांसेस बिल्कुल ना रहे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिखा बी आई सी एस और C A L P. B I C S क्या होता है? बी आई सी एस होता है आपका basic interpersonal basic interpersonal communication skill, यानी कि आपके अंदर किसी और के साथ कम्युनिकेशन करने के लिए, किसी और के साथ क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंटरपर्सनल शब्द का प्रयोग किया गया है। इंटरपर्सनल शब्द किसके लिए होता है? किसी और के साथ जब हम कोई चीज यहाँ पे शेयर करते हैं। तो यहाँ पे कम्युनिकेशन की बात की गई है, संचार की बात की गई है, वार्तालाप की बात की गई है। तो बी आई सी एस क्या है? बी आई सी एस आपके अंदर का वो बेसिक स्किल कहलाता है जो कि आप किसी और के साथ कम्युनिकेशन करने के लिए यूज करते हो। आपने देखा होगा कि आपकी क्लास में कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो कि आपके सामने अपनी थॉट को बहुत अच्छे से रख पाते हैं, तो उनके अंदर बी आई सी एस यहाँ पे देखने को मिलता है। अगला है आपका C A L P term. C A L P क्या है आपका? कोग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। अब देखिए यहाँ पे जो बच्चे के अंदर लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी है वो किसके लिए है? वो एकेडमिक लेवल पे उसका कोग्निशन यानी कि संज्ञान इस तरीके से डेवलप है कि वो एकेडमिक लेवल पे उस लैंग्वेज को अच्छा खासा यूज करके अच्छा खासा वो स्कोर कर पा रहा है। तो देखिए इन दोनों टर्म से रिलेटेड आपके प्रीवियस ईयर में कई सेट में अलग अलग क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब इसके अलावा यहाँ पे एक टर्म है यहाँ पे डायग्नोस्टिक एंड रेमेडियल टीचिंग। ये तो हर सब्जेक्ट के आपने पेडागॉजी में पढ़ा है। डायग्नोस्टिक वर्ड का मतलब क्या होता है? डायग्नोस्टिक वर्ड का मतलब होता है उपचार करना। तो देखिए सबसे पहले आप किसी भी बच्चे की यहाँ पे क्या होगा कि अगर आपकी क्लासरूम में कोई ऐसा बच्चा है जिसको कोई चीज़ समझने में दिक्कत आ रही है तो आप पहले डायग्नोस करोगे। पहले आप यहाँ पे डायग्नोस का मतलब क्या होता है, पहले आप यहाँ पे ढूंढोगे, फाइंड करोगे और उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद उसको यहाँ पे रेमेडी दोगे, यानी कि उसको यहाँ पे हेल्प करोगे। तो ये होती है रेमेडियल टीचिंग। तो दोनों के दोनों साथ में की जाती है। पहले आप डायग्नोस करते हो, ढूंढते हो, फाइंड करते हो और उसके बाद उसके अकॉर्डिंग उसको रेमेडी देते हो ताकि उसकी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो सके।
आई होप ये दोनों टॉपिक आपको क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा तीन मैंने टर्म लिखे। देखिए वैसे तो डिसऑर्डर बहुत सारे हैं, बट यहाँ पे लैंग्वेज के सेक्शन में जिनमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये तीन टर्म है। सबसे पहला है आपका डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया जो होता है, मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ, ये रीडिंग डिसऑर्डर माना जाता है, यानी कि किसी भी बच्चे को अगर पढ़ने से रिलेटेड कोई दिक्कत है। इसके अलावा डिसग्राफिया जो होता है, ग्राफिया शब्द किसके लिए? ग्राफिया शब्द आपका यहाँ पे राइटिंग के लिए, यानी कि राइटिंग से रिलेटेड जो भी आपका डिसऑर्डर है वो यहाँ पे डिसग्राफिया में देखने को मिलता है। और अगला यहाँ पे आपका जो टर्म है यह है डिसकैलकुलिया। डिसकैलकुलिया जो है ये कैलकुलेशन के लिए है। तो देखिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आपका लैंग्वेज के Pedagogy में, चाहे आप इंग्लिश के लिए तैयार कर रहे हैं चाहे आप हिंदी के लिए तैयारी कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका जो डिसऑर्डर से पूछा जाता है वो यहाँ से पूछा जाता है। ये तीनों तो आपको छोड़ के नहीं जाने। इसके अलावा अगला है यहाँ पे इवैल्यूएशन और यहाँ पे अगला टर्म है असेसमेंट। तो देखिए इवैल्यूएशन आप कितने तरीके से कर सकते हैं, वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका, एक है आपका पोर्टफोलियो, एक है आपका एफए और एक है आपका एसए। तो देखिए तीनों टर्म से रिलेटेड आपके पेपर में क्वेश्चन पूछा गया, किसमें, इवैल्यूएशन में। तो देखिए पोर्टफोलियो क्या होता है, जब आप एक रिकॉर्ड फाइल बनाते हैं, क्या बनाते हैं आप, रिकॉर्ड फाइल बनाते हैं, वो भी सिस्टमैटिक कलेक्शन के साथ कि बच्चे ने पूरे साल भर में क्या चीज़ें सीखी हैं, बच्चा किस चीज़ से किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, तो वो आपका पोर्टफोलियो कहलाता है। इसके अलावा एफए यानी कि आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट का सबसे आसान उदाहरण जो है आपके जो यूनिट टेस्ट होते हैं या फिर आप कह लीजिए जो क्लास टेस्ट होते हैं, जिसके थ्रू टीचर को ये पता चलता है कि बच्चा कितना सीख रहा है। ये जो आपके जो आपका सेशन के बीच में परीक्षा होती है इसको एफए बोलते हैं। अगला यहाँ पे आपका एसए जो कि आपका एंड टर्म असेसमेंट कहलाता है, यानी कि सालाना परीक्षा आपका समेटिव असेसमेंट के अंदर आता है। ये तीनों आपका इवैल्यूएशन का पार्ट है। इसके अलावा जो आपका ये असेसमेंट टर्म है, असेसमेंट भी तीन तरीके से होता है, ये लिख लीजिएगा, assessment of learning, assessment for learning, assessment as learning. इससे आपका मैच द फॉलोइंग भी पूछा जाता है। असेसमेंट ऑफ लर्निंग यानी कि जो आपने पढ़ लिया है उसका असेसमेंट करना क्या होता है, ये है यानी कि सालाना परीक्षा जो कि एफ एस ए कहलाता है। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया एस ए। इसके अलावा असेसमेंट फॉर लर्निंग यानी कि असेसमेंट क्यों कर रहे हैं, आकलन क्यों कर रहे हैं, ताकि आपको सीखे, तो यह आपका होता है आपका एफ ए। इसके अलावा अगला है असेसमेंट एज लर्निंग यानी कि जो आप खुद को असेस करते हो, सेल्फ असेसमेंट। ये तीनों टर्म आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। इसके अलावा देखिए यहाँ पे मैंने एक टर्म लिखा जी टी एम, जीटीएम क्या है आपका? ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। इससे रिलेटेड कई सारे सेट में अलग-अलग क्वेश्चन पूछे गए। एक बार ये मेथड मैं वर्बली समझा देती हूँ, जब क्वेश्चन करेंगे तो ईजिली आपके इस टॉपिक के क्वेश्चन हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे जो जीटीएम है इसे हम ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड कहते हैं, जो कि सबसे ओल्डेस्ट मेथड है, जिसमें क्या होता था कि टीचर आपको word to word, sentence to sentence चीज़ें ट्रांसलेट करते चली जाती थी आपके मदर टंग में, ताकि आपकी टीचिंग यहाँ पे प्रोसेस हो पाए। तो कहीं ना कहीं आप देखिए कि अगर हम एक लैंग्वेज में यानी कि इंग्लिश में कोई सेंटेंस बोलते हैं तो ज़रूरी नहीं कि हर सेंटेंस आपका हिंदी मीडियम में भी ट्रांसलेट हो सके। तो यहाँ पे इस जो मेथड है इसके कई सारे डीमेरिट है, और सबसे बड़ा डीमेरिट क्या है कि इसमें आपका जो स्पीकिंग में आपका यहाँ पे एक तरीके से कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे कम ध्यान दिया जाता है। तो यहाँ पे आपका क्या है कि कम्युनिकेशन से रिलेटेड कम ध्यान दिया जाता है, तो इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। अभी मैं आपके साथ ये डिस्कस करूंगी। अगला है कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच। तो देखिए यहाँ पे रचनावादी उपागम जो है, कंस्ट्रक्टिविस्ट मतलब बच्चे को हमें किस तरीके से तैयारी करनी है कि बच्चा यहाँ पे लर्निंग बाय डूइंग मेथड से चीज़ें सीखे। तो इसके तो काफ़ी क्वेश्चन ईजी आते हैं, अगर आपको ये टॉपिक नहीं भी क्लियर है तो भी इसलिए के क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं। कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच के जो भी क्वेश्चन आएंगे आप ये देखना कि कौन सा ऑप्शन सबसे ज़्यादा पॉजिटिव एस्पेक्ट के बारे में बात कर रहा है, बस आप उसके हिसाब से टिक कर सकते हैं। इसके अलावा एक टर्म मैंने इस बार जो पेपर में देखा वो देखा आपका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो देखिए कई बार तो आपका जो लैंग्वेज स्किल है ना उससे ही जोड़ के दे देते हैं। तो टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स आपका होता है लिसनिंग में। टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स मतलब फिजिकली आप किसी चीज़ को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, देख रहे हैं और फिजिकल इन्वॉल्व है। तो यहाँ पे आप जब किसी चीज़ को सुन रहे हैं तो आप फिजिकली यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। जब आपकी कोई एक्टिविटी यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिले वो फिजिकल रिस्पॉन्स के अंदर आ जाती है। तो देखिए यहाँ पे देखिए मेन क्या है कि टॉपिक किस तरीके से कवर किया वो इम्पॉर्टेंट नहीं है। आपको ये टॉपिक अगर पहले से क्लियर थे वो तो बहुत अच्छी बात है, बट आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि आप इन चीज़ों को कवर करें। तो देखिए अब टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आपके साथ यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लेके आई हूँ जो कि इन सभी टॉपिक को एक तरीके से समाप्त करेंगे ताकि आप लोगों को मदद मिले। I hope ये वीडियो आप लोगों ने यहाँ तक देख ली होगी। अब चलिए मैं आपके साथ कुछ क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ जो कि इस टॉपिक को कवर करेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट करिए, आपको बहुत मज़ा आने वाला है CTET परीक्षा की तैयारी के लिए। अब चलिए स्क्रीन में डायरेक्ट आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिखेंगे जो कि हम, हम साथ में सॉल्व करते हैं। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ वे सभी क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ जो कि अभी हमारे टॉपिक को यहाँ पे कवर करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये पूछ रखा है कि the method is based on the coordination of language and physical movement.
अब देखिए यहाँ पे भाषा का कोऑर्डिनेशन किसके साथ किया गया है, भाषा का, लैंग्वेज का कोऑर्डिनेशन यहाँ पे फिजिकल मूवमेंट द्वारा किया गया है। और फिजिकल मूवमेंट जब हम करते हैं हमारी बॉडी का, वो किसके अंदर आ जाता है, वो फिजिकल रिस्पॉन्स के अंदर आ जाता है। अब देखिए टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स भी एक तरीका है यहाँ पे टीचिंग का, जिसमें हम फिजिकल मूवमेंट द्वारा हम किसी चीज़ को सीखते हैं। और सबसे बढ़िया इसके साथ कोऑर्डिनेशन किसका होता है, लिसनिंग का होता है, ये माना जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ये आपका दूसरा ऑप्शन। और ये जो क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, ये सभी क्वेश्चन आपके अभी ऑनलाइन परीक्षा में सीबीटी लेवल में पूछे गए क्वेश्चंस हैं और उससे पुराने वाले क्वेश्चंस नहीं है। अभी जो आपके ऑनलाइन पेपर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं वही मैं आपके साथ यहाँ पे कवर कर रही हूँ। इस क्वेश्चन का सेकंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। अगला क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पे है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का। तो देखिए अभी मैंने आपके साथ शॉर्ट में ये जो आपका जीटीएम है इसको यहाँ पे डिस्कस किया था। और जीटीएम की खास बात क्या है कि इसमें word to word, sentence to sentence चीज़ों को ट्रांसलेट किया जाता है बच्चे की मदर टंग में, ताकि बच्चे को चीज़ें समझ में आए। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के अंदर नहीं आएगा। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि इसमें मदर टंग में यहाँ पे लर्निंग को इनकरेज किया जाता है, तो ये तो है, इस वजह से ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अगला है गिव इंपॉर्टेंस टू ग्रामर। तो देखिए इस टॉपिक का नाम आपका ग्रामर से स्टार्ट है, तो ग्रामर का तो होगा ही इंपॉर्टेंस। और इसके अलावा देखिए अगला ऑप्शन यहाँ पे है कि इसमें कम्युनिकेशन जो स्किल है वो इन्हांस होती है। कम्युनिकेशन यानी कि स्पीकिंग स्किल जो है वो डेवलप होती है। इस मेथड के अंदर सबसे कम डेवलपमेंट इसी का ही देखने को मिलता है, क्योंकि आपको नॉट वाले ऑप्शन को ढूंढना था, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर आपका थर्ड ऑप्शन होगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है the success of a diagnostic test depend on. देखिए डायग्नोस्टिक टेस्ट कैसे टेस्ट होते हैं, ऐसे टेस्ट जिसमें हम यहाँ पे बच्चों को डायग्नोस करते हैं, उनके प्रॉब्लम को ढूंढते हैं। अब प्रॉब्लम को ढूंढते हैं क्यों, ताकि उनके लर्निंग गैप को हम दूर कर सकें। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि इसमें हमें टाइम और इंटरवल मिल जाता है टीचिंग लर्निंग का, तो देखिए ये तो कहीं से सेंस बनता नहीं है। इसमें हमें यहाँ पे ग्रामर के रूल का पता चल जाता है, तो देखिए ये यहाँ पे गलत है। इसके अलावा ये डायग्नोस्टिक टीचिंग और मटेरियल है, तो देखिए डायग्नोस्टिक टीचिंग तो है बट मटेरियल यहाँ पे इतना सूट नहीं करेगा, तो ये भी नहीं होगा। इसमें हम क्या करते हैं, डायग्नोस्टिक टेस्ट के अंदर हम आइडेंटिफाई करते हैं, हम पहचान करते हैं और हम लर्निंग गैप का यहाँ पे कारण देखते हैं ताकि हम उसे दूर कर सकें। इस क्वेश्चन का फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब देखिए आप किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज से घबराइए मत। अब देखिए कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चन कुछ सेट में यहाँ पे टफ होते हैं, बट ऐसा नहीं है कि आप कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। आपको क्या करना है, आपको ओवरऑल एक अच्छा स्कोर करना है तो आपको कम समय में ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयारी करनी है। अब देखिए अगर मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ूँ तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे है बहुत इजी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को करने के लिए तो आपको किसी भी टॉपिक की ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे बोल रखा है कि the most important aspect of children language development. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या माना जाएगा चिल्ड्रन की यहाँ पे लैंग्वेज डेवलपमेंट का। तो देखिए अगर आपको भाषाई विकास करना है, लैंग्वेज डेवलपमेंट करना है, तो आपको करना क्या है, उस भाषा से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को यूज़ सिखाएं। अब देखिए आप लोग यहाँ पे हिंदी जो है ये फ्लुएंटली क्यों बोल पाते हैं, क्योंकि उसको आप घरों में यूज़ कर रहे हैं, या फिर आपकी जो नेटिव लैंग्वेज है वो क्यों बोल पा रहे हैं, जो मदर टंग है, क्योंकि आपके वो इस्तेमाल में आ रही है। तो अगर आपको किसी लैंग्वेज को डेवलप करना है तो उसका क्या करना है, एक्सपोजर देना है लैंग्वेज में, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा उसको यूज़ कर पाए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ड्रिल एंड प्रैक्टिस से बच्चा रटेगा चीज़ें। इसके अलावा मिस्टेक को करेक्ट करके क्या पता वो दोबारा मिस्टेक ना करे, बट कहीं ना कहीं उसकी डेवलपमेंट हो ये ज़रूरी नहीं है। इसके अलावा नकल करके तो बिल्कुल भी नहीं होगा। इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि the main purpose of summative assessment. Summative assessment जिसको हम ऐसे बोलते हैं, जो कि एंड टर्म असेसमेंट होता है। देखिए ये कब लिया जाता है, जब आपने सब कुछ सीख लिया। तो देखिए ये इम्प्रूवमेंट के लिए तो नहीं किया जाता, इम्प्रूवमेंट के लिए क्या किया जाता है, इम्प्रूवमेंट के लिए एफए किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि आप क्या करते हो, इंफॉर्मेशन डाटा कलेक्ट करते हो ताकि आप बच्चों को समझ सको स्टार्टिंग में। तो देखिए ये आपका एफए के अंदर होता है, ना कि एसए में होता है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि हम इवैल्यूएट करते हैं बच्चे का करंट लेवल ताकि इम्प्रूव कर सके। इम्प्रूवमेंट वाली बात आपका एफए के अंदर आती है, ना कि एसए के अंदर। तो देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम क्वालिटी को इस्टेब्लिश करने के लिए मेज़र करते हैं, बच्चों का यहाँ पे मेजरमेंट चल रहा होता है। इस क्वेश्चन का फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट और ये टॉपिक पता है तो। देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है which of the following was suggested by Chomsky. Noam Chomsky ने क्या सजेस्ट किया था? तो देखिए नॉम चॉम्स्की के से रिलेटेड एक ही क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा जाता है, एल ए डी का, यानी कि लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस का, जिसके अंदर इन्होंने बताया था कि बच्चों के अंदर एक जन्मजात क्षमता होती है किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए। तो देखिए बाकी सभी ऑप्शन यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाते हैं। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा तीसरा ऑप्शन। इसके अलावा चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करें। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे हमें सिमेंटिक का पूछा गया है कि सिमेंटिक क्या है। तो अभी मैंने आपके साथ कई सारे टर्म यहाँ पे डिस्कस किए थे, जिनमें से एक टर्म यहाँ पे सिमेंटिक भी था। सिमेंटिक शब्द का मतलब क्या है, जब आप किसी भी शब्दों के या फिर किसी भी सेंटेंस के मीनिंग को, अर्थ की यहाँ पे क्या करो, स्टडी करो।
स्टडी ऑफ मीनिंग हमने यहाँ पे इसकी डेफिनेशन रखी थी, तो मीनिंग शब्द से आपका यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट होगा। बाकी स्ट्रक्चर का पता हम किस में करते हैं, स्ट्रक्चर का पता हम सिंटेक्स में करते हैं। साउंड आपका साउंड और अल्टरेशन का आपका यहाँ पे फोनीम्स में कहीं ना कहीं साउंड से रिलेटेड चीज़ें होंगी, फोनीम्स और उसके साउंड ये तो यहाँ पे है नहीं। इस क्वेश्चन का सेकेंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे लैंग्वेज स्किल से पूछा गया है, जिसमें यहाँ पे बोल रखा है कि which of the following two skill are known as receptive skill. Receptive skill क्या होते हैं, जिसमें आप चीज़ों को ग्रहण करते हैं, जिसमें आप चीज़ों को रिसीव करते हैं। तो देखिए रिसीव हम कहाँ पे करते हैं, या तो हम यहाँ पे देखिए जब आप बोलते हो तब कोई चीज़ रिसीव नहीं करते तो ये नहीं होगा। इसके अलावा जब आप लिखते हो तो कोई चीज़ रिसीव नहीं करते, ये भी नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन कट गया। रिसेप्टिव स्किल कहलाता है आपका लिसनिंग, जब आप किसी को सुनते हो, और रीडिंग जब आप कोई चीज़ पढ़ रहे होते हो। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब डिस्कस करते हैं हम अगला क्वेश्चन। आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछ रखा है, फुल फॉर्म्स आपको याद करनी है। जिन्होंने भी नोट्स लिए हैं, मैंने आप लोगों को एक पूरी लिस्ट दे दी है फुल फॉर्म की, आप उन सारे फुल फॉर्म्स को देखिएगा। बाकी अगर जिन्होंने नोट्स वगैरह नहीं लिए, आप चैनल पे वीडियोस देख सकते हैं जिसमें मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सारे फुल फॉर्म्स ऑलरेडी कराई हुई हैं। तो देखिए बी आई सी एस क्या है, बी आई सी एस अभी अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। बेसिक, सॉरी ये यहाँ पे आपका बेसिक होगा, बेसिक, और यहाँ पे क्या है ये बेसिक आपका ये जो टर्म है यहाँ पे ऑप्शन में ही मिस्टेक है, बेसिक इंटरपर्सनल होगा। तो देखिए बाकी तो बाइलिंगुअल तो ये गलत है, बेसिक इंट्रापर्सनल तो बिल्कुल ही गलत है, और बेसिक इंटर कम्युनिकेशन ये भी गलत है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है ये मैं लिख ही देती हूँ, बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल जो है आपका ये, अगर यहाँ पे मैंने टाइपिंग में मिस्टेक नहीं की होती तो इस क्वेश्चन का फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होता। अब चलिए अगले क्वेश्चन को जरा डिस्कस करें। अगला क्वेश्चन आपका है ये है कि जो कंटिन्यूस असेसमेंट होता है इसका मतलब क्या है, यानी कि अगर हम कंटिन्यूसली हम असेस करते हैं, सीसीई जो पढ़ा है कंटिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन, इसमें कंटिन्यूस शब्द का मतलब क्या है। अब देखिए जो शब्द होते हैं उनका अलग से कुछ अर्थ होता है। अब आप डायरेक्ट पढ़ेंगे तो आप कहेंगे कि इसका फर्स्ट ऑप्शन है आपका सही है, असेसिंग द लर्नर कंटिन्यूसली, यानी कि कंटिन्यूसली बच्चे को असेस करना, पर इसका ये मतलब नहीं है। कंटिन्यूस असेसमेंट का मतलब क्या होता है कि बेसिकली हमारा जो असेसमेंट है वो कंटिन्यूस तो होना चाहिए, बट वो टीचिंग लर्निंग का स्कूल बेस्ड असेसमेंट का पार्ट माना जाता है। मतलब स्कूल बेस्ड असेसमेंट है, स्कूल के अंदर जब हम पूरी तरीके से बच्चे को असेस करते हैं वो भी टीचिंग लर्निंग के दौरान। अब देखिए यहाँ पे आप पहले और दूसरे ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हो। आप लोगों के शब्दों का मीनिंग कुछ और होता है और वो शब्द कुछ और होते हैं, आपको ये चीज़ देखना है। अगर यहाँ पे एग्जामिनर डायरेक्ट आपका फर्स्ट ऑप्शन टिक करने वाला होता तो इतना आसान क्वेश्चन आपको देगा नहीं।
इसके अलावा बाकी ये जो आउटकम अचीवमेंट बेस और या फिर समेटिव, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे पहले और दूसरे ऑप्शन में कंफ्यूज मत होना, इस क्वेश्चन का जो सेकंड ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, और इसी तरीके से अपनी तैयारी करते रहिए, आप लोग अपने एम को जल्दी ही अचीव करेंगे। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। आप चाहें तो मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं। अगर आपको CTET परीक्षा के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। आपको जो प्राइस डिटेल है वो कंप्लीट यहाँ पे मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.